Hey welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में VFS new Delhi जो वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर है उसका experience मैं शेयर करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने VFS में अपनी बुकिंग करानी है, अपॉइंटमेंट बुक करनी है और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कैसे आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी है या फिर आपकी ट्रांजैक्शन डिक्लाइन आ रही है, आपको वीज़ा एट your doorstep कराना है, वो सारे वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओके, उसके बाद जैसे आपकी अपॉइंटमेंट डन हो जाएगी, आपको जो रिसिप्ट मिलेगी, जो डेट एंड टाइम आपने सेलेक्ट किया होगा उस डेट एंड टाइम में आपने VFS पहुंचना है। और जो एड्रेस है वो है Shivaji stadium metro station. Okay, ये Baba Kharak Singh road, Connaught Place, New Delhi. And वहाँ पे एक गुरुद्वारा है, गुरुद्वारा बंगला साहिब, उससे भी काफ़ी नज़दीक है, दो तीन मिनट का वॉक है। पहली चीज़ वहाँ पे पार्किंग की फैसिलिटी नहीं है VFS के अंदर, बट उसके बगल में ही पार्किंग है, वहाँ पे आप पार्क कर सकते हैं। अगर आप मेट्रो से आ रहे हैं तो आपको nearest metro station Rajiv Chowk पड़ेगा। राजीव चौक से आपको करीब दस मिनट का वॉक करना है, आप VFS पहुंच जाएंगे। और वहाँ पे आपको जो आपका अपॉइंटमेंट टाइम है उससे पंद्रह मिनट पहले पहुँच जाना है वहाँ पे। उसके बाद वो आपको कॉल करेंगे तो लाइन में आपको लगना पड़ेगा, जैसे दस बजे वाले आ जाओ या साढ़े दस बजे वाले, जितने बजे की आपके अपॉइंटमेंट है वो आपको वहाँ से कॉल करेंगी VFS की टीम। और आपको अपने साथ वहाँ पे laptop, hard disk, pen drive ये सब आपको अपने साथ नहीं ले जाना है। अगर आप अपने बैग में अपने साथ नहीं लेके जाना है आपको, आप मोबाइल ले जा सकते हैं। सबसे पहले बाहर से आपका उसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर चेक हो जाएगा। ओके, उसके बाद आपको अंदर जाना है, वहाँ पे स्कैनिंग होगी और आपका लगेज वगैरह चेक होगा अगर आपके पास कुछ है बैग में। उसके बाद आपको स्टेयर से डाउन जाना है एक लेवल। उसके बाद आपको पूछेंगे वो आपको कौन सी कंट्री का वीज़ा लगाना है और कौन सी कैटेगरी में, तो उस हिसाब से फिर आपको कोई भी काउंटर होगा वहाँ पे आपको भेज देंगे। वहाँ पे जाने के बाद आपको दोबारा पासपोर्ट वासपोर्ट ये सब चेक होगा। उसके बाद आपको दोबारा अंदर जाना है। अंदर जाने के बाद आपको ये दोबारा आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे, जैसे पासपोर्ट या आपका अपॉइंटमेंट लेटर चेक होगा। एंड वहाँ पे आपको प्रीमियम लॉन्ज अगर आपको लेना है, आपने पहले से बुक कर रखा है तो ठीक है, अगर नहीं किया है तो आपको प्रीमियम लॉन्ज के लिए वो पूछेंगे। उसके लिए अराउंड आपको तीन हज़ार के आसपास कुछ फ़ीस है प्रीमियम लॉन्ज की। बट प्रीमियम लॉन्ज अगर आप लेते हैं तो उससे आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक जगह आपको बैठना है लाउंज में और वहीं पे आपके मतलब सारा काम आपका हो जाएगा। ठीक है, एक लग्जरी सर्विस मिलेगी मतलब आपको वहाँ पे प्रीमियम लॉन्ज अगर आप लेते हैं तो। अगर आपको लेना है तो वहाँ से फिर आपको दूसरी जगह पे भेज दिया जाएगा। अगर आपको नहीं लेना है तो फिर आगे आपको बता देंगे कि आपको इतने नंबर काउंटर पे जाना है। उसके बाद उस काउंटर में जाने के बाद, जैसे काउंटर नंबर सिक्सटीन या कोई भी एक काउंटर आपको बता दिया जाए, उस काउंटर में जाने के बाद आपको जो बुकिंग रिसिप्ट है वो दिखानी है। उसके बाद आपको एक टोकन मिलेगा। इस टोकन में आपका टोकन नंबर एंड ये सब कुछ रहेगा, टाइम वाइम। ओके, उसके बाद आपने आगे जाना है और यहीं पे आपको फ़ोटो स्टेट की फैसिलिटी भी मिलेगी। उसके बाद आगे सिक्योरिटी आपका अपॉइंटमेंट एंड आपका पासपोर्ट चेक करेगी और आपको बताएगी कि आपको ए बी सी डी या जी जिसमें भी आपको जाना है वहाँ पे आपको भेज देगी। ओके, वहाँ पे फिर अंदर बहुत सारे काउंटर बने होंगे कंट्री वाइज। एग्जाम्पल के लिए आप इटली का अगर लगा रहे हैं तो थर्टी सिक्स थर्टी सेवन पर आपको जाना पड़ेगा। तो जिस भी कंट्री के वहाँ पे आप ऊपर स्क्रीन में भी देख सकते हैं, नीचे काउंटर में भी नंबर होंगे और उसमें उस कंट्री का फ्लैग लगाया होगा। उसके बाद जो भी काउंटर आपका है उस काउंटर में आपने जाना है, जो भी टोकन नंबर आपको मिला है वहाँ से वो अनाउंसमेंट करेंगे, टोकन नंबर वन टू थ्री फोर जो भी चल रहा होगा। उसके बाद आपने जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, पासपोर्ट, फ़ोटोकॉपी जो भी आपके पास है वो आपने वहाँ पे दिखाना है उनको। उसके बाद वो वहाँ पे वेरीफाई करेंगे। अगर आपका कुछ रह जाता है कोई डॉक्यूमेंट, जैसे आपको मेल से प्रिंट आउट करना है या फिर फ़ोटो स्टेट करना है, तो आपको दोबारा बाहर आना पड़ेगा, एग्जिट करना पड़ेगा। और फ़ोटो स्टेट के तो नॉर्मल चार्जेज हैं वही जो बाज़ार में रहते हैं, जैसे दो रुपये, और प्रिंट आउट का भी वही है सेम दस रुपये पंद्रह रुपये। और वहाँ से आप आपको प्रिंट आउट लेके आना है वापस अंदर उसी काउंटर में। उसके बाद आपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराना है। डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे आपके वहाँ पे और आपका बिल भी वहीं पे मिलेगा, जितना आपको पेमेंट करना है वो आपसे पूछेगा, आपको एसएमएस सर्विसेज, कोरियर और जो भी सर्विसेज आपको चाहिए वो सब।
और आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म दिया जाएगा, उसको भी आपने फिल करके वहाँ पे देना है। और दूसरा आपको वीज़ा फॉर्म अगर आपके पास नहीं है तो वीज़ा फॉर्म देंगे और वीज़ा फॉर्म भी आपको फिल करके वहाँ पे सबमिट करना है। और उसके बाद आपको बिल बना के दे देंगे वो।
टैक्स इनवॉइस नंबर एंड आपका name, passport number, application reference number, ये सब इसमें रहेगा। ओके, आपको कितना पे करना है फ़ीस, टोटल वीज़ा फ़ीस और जो आपने सर्विसेज ली हैं वो सब टोटल आपको कितना पे करना है वो इसमें आपको दिखाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा आपको ट्रैक कैसे करना है अपने पासपोर्ट को, कौन सी वेबसाइट में जाना है और कैसे आपको रेफरेंस नंबर डाल के आपको ट्रैक करना है पासपोर्ट, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपका वीज़ा का काम कहाँ तक पहुँचा है। उसके बाद आपको बायोमेट्रिक के लिए भेजेंगे, अगर आपका बायोमेट्रिक है, इंटरव्यू है तो वो सब आपका होगा। एक रूम है उसके अंदर, अलग-अलग कंट्री के रूम है, जिस भी कंट्री का वीज़ा लगा रहे हैं वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा, वो आपको लेके जाएंगे वैसे वहाँ पे। अगर आपका बायोमेट्रिक या इंटरव्यू नहीं है तो आपको सीधे कैशियर काउंटर पे जाना है और अपने वीज़ा की जो है पेमेंट वो कर देनी है। आप कैश से भी कर सकते हैं, कार्ड से भी कर सकते हैं। उसके बाद वहाँ से आपको एक और रिसिप्ट मिलेगी, वो रिसिप्ट आपने वहाँ पे जमा करानी है जिस काउंटर पे आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो रहे हैं। एंड वहाँ पे दोबारा एक बार आपको वेरीफाई करेंगे वो, उसके बाद आपका काम ख़त्म हो जाएगा। और वीएफएस के अंदर जो फैसिलिटीज़ है वहाँ पे फूड काउंटर है, वॉशरूम एंड ये सब फैसिलिटी तो हैं उसके अंदर। ओके, उसके बाद आपने एग्ज़िट कर लेना है। और एक और चीज़, आपको मास्क पहन के रखना है। अगर आप विदाउट मास्क जाएंगे तो आपको एंट्री नहीं होगी, तो आपको मास्क वहाँ पे पहनना है। अगर उसके अंदर भी अगर मास्क वास्क अगर आप उतारते हैं तो आपको फ़ाइन भी पड़ सकता है, तो आपको मास्क नहीं उतारना है अपना। Thanks for watching, see you in next video.